जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Goal Indian Army में। दोस्तों, Indian Army की तरफ से आर्मी भर्ती रैली 2022 के लिए ऑफिशियल Notification जारी हो चुका है। दोस्तों, ये Indian Army की एक स्पेशल एंट्री है जो केवल एनसीसी कैंडिडेट्स के लिए ही निकाली जाती है। इसका मतलब ये है कि अगर आपके पास एनसीसी थी तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, केवल एनसीसी कैंडिडेट्स ही इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास एनसीसी का सर्टिफिकेट है तो आप इस वीडियो को एक बार ज़रूर देखना, इसमें क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मांगा गया है, क्या-क्या कंडीशंस इसमें रखी गई हैं। हो सकता है आप भी इसके लिए एलिजिबल हो और आप इसका फॉर्म अप्लाई कर सको। तो साथियों, इस वीडियो में आज मैं इसके बारे में आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों, यहां पर सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, ये Indian Army की तरफ से ऑफिशियल Notification जारी हो चुका है अप्रैल 2022 के लिए। यहाँ पर मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, केवल अनमैरिड मेल और फीमेल ही अप्लाई कर सकते हैं, मैरिड यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते। ये बात आपको ध्यान रखनी है। अगर आप अनमैरिड मेल या फीमेल हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, आपको कोई भी दिक्कत यहाँ पर नहीं होने वाली। तो यहाँ पर मैं बात करता हूँ इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो सबसे पहले बता दूँ यहाँ पर मैं आपको एज लिमिट के बारे में। तो अगर आपकी एज 19 से 25 साल के बीच है तो आप इसके लिए आसानी से आवेदन कर पाएंगे। यानी कि अगर आपका जन्म 2 जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे से 1 जनवरी 2003 के बीच हुआ है तो आप इसके लिए अप्लाई जरूर करना। यहाँ पर आपको कोई भी दिक्कत लेने वाली बात नहीं है। तो ये तो हो गई बात इसकी एज लिमिट के बारे में। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ इसके एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। यहाँ पर आपका क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन होना चाहिए। तो यहाँ पर सबसे पहले दे रखा है, यहाँ पर आपके पास एनसीसी का सी सर्टिफिकेट होना चाहिए। जिन कैंडिडेट्स के पास एनसीसी का सी सर्टिफिकेट है वो इसके लिए आसानी से आवेदन कर सकते हैं, एनसीसी के सी सर्टिफिकेट के कैंडिडेट्स ओनली। और यहाँ पर नीचे बता रखा है एनसीसी में भी ग्रेड होते हैं, ए ग्रेड, बी ग्रेड और सी ग्रेड। तो यहाँ पर बता रखा है अगर आपका बी ग्रेड तक आया हुआ है सी सर्टिफिकेट में तो यहाँ पर आप इसके लिए एलिजिबल हैं। लेकिन अगर आप एनसीसी का सी सर्टिफिकेट में आपका सी ग्रेड आया है तो आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते, केवल ए ग्रेड और बी ग्रेड वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो हो गई इसके एनसीसी के सर्टिफिकेट के बारे में। अब मैं आपको बताता हूँ एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पर अगर आपने ग्रेजुएशन की डिग्री पास कर रखी है किसी भी बोर्ड या यूनिवर्सिटी से और किसी भी सब्जेक्ट से, तो यहाँ पर आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। आपके ग्रेजुएशन में मिनिमम 50% मार्क्स जरूर होने चाहिए। अगर आपने ग्रेजुएशन की डिग्री ले रखी है किसी भी सब्जेक्ट से, किसी भी बोर्ड से, ऑल इंडिया के किसी भी कोने से आपने ग्रेजुएशन की डिग्री ले रखी है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, लेकिन कंडीशन ये है कि 50% मार्क्स मिनिमम आपके ग्रेजुएशन में होने चाहिए। तो साथियों, ये इसके एनसीसी सी सर्टिफिकेट और एजुकेशन क्वालिफिकेशन में बता रखा है। इसके साथ ही यहाँ पर बता रखा है अगर कोई कैंडिडेट अपने ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर में है तो भी इसके लिए आवेदन वो कर सकता है। यहाँ पर उसको भी छूट दी गई है, कोई भी दिक्कत यहाँ पर उसको नहीं होने वाली। दोस्तों, यहाँ पर एक बात मैं आपको बता देता हूँ हाइट के बारे में। हाइट यहाँ पर अगर आप मेल कैंडिडेट हैं तो आपकी एक सौ सत्तावन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर होनी चाहिए और अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपकी मिनिमम हाइट एक सौ बावन सेंटीमीटर यहाँ पर रखी गई है। एक सौ बावन सेंटीमीटर मिनिमम हाइट आपकी होनी चाहिए। तो साथियों, इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर केवल यही दे रखा है और कोई भी यहाँ पर इसमें इंपॉर्टेंट जानकारी नहीं है। यहाँ पर वैकेंसीज दे रखी हैं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं मेल कैंडिडेट की 50 वैकेंसी यहाँ पर आई हैं और वुमेन की यानी कि फीमेल की यहाँ पर 5 वैकेंसी यहाँ पर आई हुई हैं। ओनली 5 वैकेंसी वुमेन कैंडिडेट के लिए यहाँ पर निकाली गई हैं। तो इस तरीके से 55 वैकेंसी यहाँ पर टोटल आई हैं एनसीसी स्पेशल एंट्री के लिए। तो दोस्तों, अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो इसका आवेदन आप ज़रूर करें। इसके साथ ही दोस्तों, अगर आपका कोई सवाल या डाउट है इससे जुड़ा हुआ तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे आपका सॉल्यूशन आपको बताने की। तो दोस्तों, ये वीडियो, ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।